The Indian property बाजार में आपका एक बार फिर से स्वागत है और लगातार हम आपके लिए बड़ी अहम प्रॉपर्टी से जुड़ी जानकारियां लेकर हर एक वीडियो में आ रहे हैं और मेरे साथ हमारे जो रेरा लीगल एक्सपर्ट है एडवोकेट जगदीप श्योरान जी एक बार फिर से हमारे साथ जुड़े हैं।
नमस्कार।
पिछली पिछले वीडियो में हमने बात की थी जगदीप जी की जो मेंटेनेंस है अफोर्डेबल को लेकर, उसको लेकर किस तरह का एक पूरा का पूरा नेक्सस कहिए वो चल रहा है। अब इसे आगे बढ़ते हैं, आज हम बात करेंगे जो डिले पोजीशन के जो राइट्स हैं वो क्या कुछ होने चाहिए अफोर्डेबल में खास तौर से, क्योंकि अगर जो होम बायर है अफोर्डेबल का वो पेमेंट देने में देरी करता है तो उसके ऊपर ठीक ठाक इंटरेस्ट, एक पेनल्टी बिल्डर लगा देता है और उसको वसूल भी लेता है क्योंकि ऑप्शन नहीं होता। लेकिन अगर आपका बिल्डर डिले करता है तो वहां क्या अधिकार हैं अफोर्डेबल से जुड़े होम बायर के?
आ, बिल्कुल देखिए, Affordable housing पॉलिसी जब आ, ये बनाई गई तो सारा जो फोकस है सरकार का वो इस इस बात पे दिखाई देता है कि चार साल का पीरियड दिया गया बिल्डर को वो कंस्ट्रक्ट करने के लिए, और ये प्रिज्यूम ही कर लिया गया कि चार साल में वो बना के ही देगा, क्योंकि देखिए ये सरकार का प्रोजेक्ट, सरकार की पॉलिसी है और सरकार विश्वास करती है कि डीटीसीपी डिपार्टमेंट में जो मुलाजिम वहाँ काम करते हैं वो इंश्योर करेंगे कि चार साल के अंदर में वो प्रोजेक्ट बन के खड़ा हो और जिन लोगों को कैटर करने के लिए ये प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए, पॉलिसी लॉन्च की गई थी, उनको बेनिफिट अश्योर किया जा सके। लेकिन अब वो 2013 की पॉलिसी, 2015 में ये लैंड एलोकेशंस और ये सारा चीज़ें शुरू हुई और 2020 तक के टाइम में वो डिलीवर उनका होना ज़रूरी था और 2017 में रेरा एक्ट भी इम्प्लीमेंट हो गया। तो पॉलिसी में ये फैक्टर नहीं किया गया था कि डिले होगा तो क्या इंटरेस्ट दिया जाएगा। ऑल्दो अगर आप पेमेंट डिले करते हैं तो 15 परसेंट के रेट से आपको बिल्डर को पेनल्टी चुकानी होगी।
पेनल्टी एक तरह से हम्म।
लेकिन जैसे ही स्पेशल एक्ट रेरा आता है तो रेरा इक्वली वो तो रियल एस्टेट सेक्टर पे कंप्लीटली उसके प्रिव्यू में आते हैं, चाहे वो अफोर्डेबल है, लग्जरी सेगमेंट है। तो यहाँ पे रेरा आपको इंश्योर कराता है डिले पोजेशन इंटरेस्ट। बट दुविधा जो सबसे बड़ी है Affordable housing पॉलिसी के साथ वो ये है, जो प्रोजेक्ट्स बन के खड़े हुए, जो प्रोजेक्ट बन के तैयार हुए हैं, जहां बिल्डरों ने भी अच्छा काम एक तरीके से कह सकते हैं, जहां डिलीवरी हो रही है, वहां डिले मैं देखता हूँ छः महीने, आठ महीने, दस महीने। और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट रेरा के थ्रू मिलेगा वो basic lending rate of SBI plus two percent जो आज के दिन में दस पॉइंट पचहत्तर परसेंट मिलता है। लेकिन छः महीने आठ महीने का आप डिले देखें, बीस बाईस लाख रुपए की आपकी प्रॉपर्टी है और छः महीने का अगर हम उस पर इंटरेस्ट भी कैलकुलेट करते हैं तो वो लाख रुपए या साठ हज़ार अस्सी हज़ार इस रेंज में आता है वो।
तो बड़ी दुविधा इसलिए हो जाती है कि किसी भी लीगल लड़ाई को लड़ने के लिए there is an expenses, आपको वो एक्सपेंसेस भी इंकर्ड करने होते हैं। आप एक लॉयर भी वहाँ पे, आप अपने आप का समय भी लगता है, एक लॉयर को भी रिप्रेजेंटेशन के लिए आप एंगेज करते हैं, तो वो एक फ़ायदे का सौदा नहीं हो रहा है और बिल्डर बखूबी इस चीज़ को समझ रहा है, इसलिए वो आपके पास में जब ऑफर ऑफ पोजेशन देता है तो कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस भी लगा देता है, I F M S fund भी आपसे लेने की कोशिश करता है, और जो आपका ये जो लॉफुल क्लेम है एक लाख रुपए डेढ़ लाख रुपए अगर डिले छः ही महीने का है जिन प्रोजेक्ट्स में, तो वो भी नहीं देता है वो आपको।
समय भी लगेगा,
अब उसके लिए आप लड़ाई लड़ सकते हैं, RERA इंश्योर करेगा, हंड्रेड परसेंट इंश्योर करेगा कि आपको डिले पोजीशन इंटरेस्ट मिले, बट आपकी उतनी कॉस्ट ही लग जाएगी, तो आप कैसे तो कोर्ट के दरवाजे तक जाएंगे।
लेकिन फिर भी जब अधिकार है वो तो करना चाहिए। एक बात जो आपने कही I F M S की जो बात कर रहे थे, इसको थोड़ा सा एक बार सब समझाइए कि ये क्या है और इसमें अफोर्डेबल होम बायर्स के क्या राइट्स हैं।
हाँ, ये इन, ये इंटरेस्ट, देखिए इंटरेस्ट फ्री मेंटेनेंस सिक्योरिटी है, ये वो एक सिक्योरिटी डिपॉजिट्स हर रेजिडेंट से लिया जाता है कि किसी भी ऐसी कंटीजेंसी को मेट किया जा सके जो एकदम इमरजेंसी कोई हालात हो गए।
ट्रांसफार्मर फूक गया
हाँ, ट्रांसफार्मर आपका कोई पैनल जल गए हैं या फिर आपका कोई भी डीजी सेट या कुछ भी इस तरीके का कोई ऐसा आ गया जहाँ इमीडिएटली पैसे की ज़रूरत है उसको रेक्टिफाई करने के लिए, तो इतनी बड़ी सोसाइटीज़ में आप फंड मांगने के लिए दोबारा से रेज नहीं करेंगे। कोई आदमी कहीं रहता है, कोई कैसे है और फंड में देरी होती है तो आप वो काम ही नहीं करा पाएंगे। इसलिए हर सोसाइटी ये एक प्रोविज़न रखती है I F M S का कि वो एक ऐसा फंड उसके पास में हमेशा तैयार रहे कि किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन में पैसे की ज़रूरत है तो उससे वो काम किया जा सके। अब अफोर्डेबल हाउसिंग पॉलिसी की अगर हम बात करें तो I F M S fund जो बिल्डर आपसे ले रहा है वो आपको बिल्कुल नहीं डिपॉजिट करना है, क्योंकि पाँच साल की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो सिर्फ और सिर्फ बिल्डर की है। अगर कोई ऐसा इंसिडेंट होता है तो बिल्डर के पास में वो पैसा होना चाहिए जिससे कि वो उस चीज़ को मेट करे। I F M S तो आपको इंश्योर करना है कि ये सिर्फ जब आपकी आर डब्ल्यू ए कंस्टिट्यूट हो जाए और आपको वो कॉमन एरिया आर डब्ल्यू ए को हैंड ओवर हो जाए, उसके बाद ही आप I F M S fund दें।
और वो पाँच साल के बाद होगा,
बिल्कुल। और डी टी सी पी डिपार्टमेंट ने भी ये स्पेसिफाई किया है बाईस दो दो हज़ार तेईस के अपने नोटिफिकेशन में कि I F M S fund builder नहीं मांग सकता है।
क्योंकि आप जो कमर्शियल आपने बेचा है वो तो आप वहां से रिकवरी कर ही चुके हैं उसकी।
कमर्शियल से आपकी मेंटेनेंस चार्जेस आ रहे हैं और I F M S लेके आप, आप बिल्डर को क्यों देंगे? I F M S तो आपको अपनी आर डब्ल्यू ए के लिए देना है, जब उसको आप रेगुलेट कर रहे हैं, जब अपनी आर डब्ल्यू ए आप खुद से चला रहे हैं तो आपको कंटीजेंसी फंड्स की जरूरत है।
फिर चला रहा है। हम्म। नहीं नहीं, ये काफ़ी अहम है अफोर्डेबल से जुड़े होम बायर्स के लिए कि अगर आपसे आ, मैं फिर से दोहराऊंगा कि अगर आप रह रहे हैं और आपसे इस तरह का कोई फंड ले लिया है जिसको आप interest free maintenance security fund की बात करते हैं, तो आप उसके लिए आ, कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं, वो वापस देना होगा बिल्डर को। और अगर अभी आपने अफोर्डेबल में फ्लैट लेना है या भर चुके हैं तो इस तरह का कोई भी फंड आप ना दें, आपका अधिकार है ये फंड ना देने का। यानी कि अगर बिल्डर आपसे ले रहा है तो सीधे सीधे आपकी जेब पर ये डाका है। तो आज के जी।
बल्कि बल्कि अफोर्डेबल हाउसिंग पॉलिसी के जितने इन्वेस्टर्स हैं, देखिए वो एक बहुत बड़ी संख्या हो गई है अब।
तो मैं ये कहता हूँ कि उन्हें इस तरीके से भी अपनी आवाज़ उठानी चाहिए और RERA जो कि आप सब लोगों के बेनिफिट के लिए बना है, वहाँ तक आपकी आवाज़ पहुँचनी चाहिए कि सुमोटो प्रोसीडिंग्स जो कि आपकी लीगल कॉस्ट को कम कर दें, आपकी लीगल कॉस्ट होगी लगेगी ही नहीं अगर RERA अथॉरिटीज़ इसे स्वतः अपने संज्ञान में लेकर और ये इंश्योर करें कि जो भी Affordable housing का बिल्डर है, जब वो पोजेशन ऑफर कर रहा है तो डिले पोजेशन इंटरेस्ट को फैक्टर किया जाए, उसको वो वाजिब हक उस अलोटी का उसको मिल सके। और ये सुमोटो प्रोसीडिंग्स के द्वारा RERA अथॉरिटीज़ सभी बिल्डर के खिलाफ ये एक्शन लेते हुए ये इंश्योर करा सकती हैं, ये ये उनके अधिकार क्षेत्र में आता है।
अगर मैं गलत नहीं हूँ तो इसके लिए एक अच्छा तरीका आपके पास ये है कि अब आप रहने लगे हैं, आपने तमाम जो रेजिडेंट्स के आप कनेक्ट में हैं, अगर आपने एक आर डब्ल्यू ए फॉर्म कर ली है तो आप आर डब्ल्यू ए के थ्रू जाइए, आप मास लेवल पे जाकर केस कीजिए, तो उसमें बहुत ज़्यादा आपको लॉयर की कॉस्ट नहीं बढ़ेगी, एक कॉमन कॉस्ट में ही आपका काम भी हो जाएगा। और आपके पास जो पैसा आना है आप इसको इस तरह से भी ले सकते हैं कि आप अगर इंडिविजुअल तौर पर देखते हैं कि पचास साठ हज़ार रुपये के लिए क्या लड़ाई लड़नी है, लेकिन अगर वो पचास साठ हज़ार रुपये को आप मल्टीप्लाई करते हैं पाँच सौ या एक हज़ार लोगों से, तो ये अमाउंट बहुत बड़ा हो जाता है। तो इस अमाउंट को तो आपको लेना चाहिए, आपका अधिकार है, और कम से कम इस अमाउंट को लेकर अपनी आर डब्ल्यू के पास रखिए ताकि आप अपने बाकी जो सुविधाएं हैं सोसाइटी की उसको बढ़ाने में इसका यूज़ कर सकते हैं, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो।
बिल्कुल बिल्कुल राज।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद जगदीप श्योराण जी, आपने इतनी अहम जानकारी अफोर्डेबल से रिलेटेड दी, और उम्मीद करते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आप कमेंट्स कीजिए, लाइक कीजिए, और आपके जो भी सवाल हैं वो कमेंट बॉक्स में आप हमें आप, कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमें मेल करके भी अपने सवाल जो है वो भेज सकते हैं ताकि हम जो आने वाले वीडियो हैं उनमें उनको शामिल करें। एडवोकेट जगदीप श्योराण जी से आपके वो सवाल भी हम लेंगे, तो आप मेल कर सकते हैं reporter Ji dot in at the rate Gmail dot com पर। तो फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही, नमस्कार।